नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Zee Entertainment Enterprises Ltd, जिसको हम शॉर्ट में ZEEL के नाम से भी जानते हैं। अभी ये स्टॉक 151 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 11.56% का अपमूव दिया है और इस मूव का क्या रीज़न रहा है वो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मार्केट कैप हो गई है इसकी 14,471 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 3.98% है, काफ़ी कम है प्रमोटर्स की होल्डिंग। बुक वैल्यू 113 है। डिविडेंड ये स्टॉक देता नहीं है, फेस वैल्यू 1 है। इसकी फंडामेंटल वीडियो मैंने बनाई नहीं है। अ, अभी के लिए देखिए तो, अ, ये स्टॉक 29 जनवरी 2024 को इसने दिया था death cross and death cross के बाद ये स्टॉक काफ़ी ज़्यादा नीचे ट्रेड कर रहा था। आज इसने, अ, 50 DMA को गोल्डन क्रॉस दिया है एंड 50 DMA से स्टॉक ऊपर ट्रेड कर रहा है, 200 DMA से स्टॉक नीचे ट्रेड कर रहा है। तो अभी के लिए होपफुली हमें गोल्डन क्रॉस जल्दी ही मिलेगा। पी रेशियो की बात करें, मीडियम से छोटू सा ऊपर है 5 इयर्स के टाइम स्पेन पे, 1 मंथ के टाइम स्पेन पे देखें तो भी छोटू सी ऊपर है, तो दिक्कत परेशानी की कोई बात नहीं है। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन जो है हमारा 100 पे इंटैक्ट है। Operational profit margin and, uh, yes, तो ऑपरेशनल प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे हमारा, uh, थोड़ा सा रिकवर हुआ था and sales quarter on quarter decrease हुई थी, बट होपफुली क्योंकि अब एक गुड न्यूज़ आ चुकी है तो होपफुली ये रिकवर कर जाएगा यहाँ से। अभी के लिए देखते हैं हम इसका, अ, शेयर होल्डिंग पैटर्न। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए, पिछले 2021 से लेके अभी तक इसकी शेयर होल्डिंग जो है काफ़ी कम है, 3.99% है प्रमोटर्स की। एफ आई आईज़ की होल्डिंग की बात करें तो जून के क्वार्टर में ये छोटू सी कम हुई थी, अ, एज़ कंपेयर टू मार्च का क्वार्टर, एंड डी आई आईज़ ने भी अपनी होल्डिंग कम करी थी। यहाँ पे गवर्नमेंट के पास जो 0.15% है वो इंटैक्ट है एंड पब्लिक के पास पहले 41.31%, 38% था, अभी पब्लिक के पास 54.67% है। नंबर ऑफ शेयर होल्डर्स यहाँ पे डिक्रीज होते हुए दिखाई दिए थे। इसका रीज़न ये भी था क्योंकि ये स्टॉक इनकी, अ, थोड़ी सी, अ, फाइट चल रही थी लीगली एंड वो अब रिजॉल्व हो चुकी है, तो उसके बारे में अभी हम देखेंगे। तो पहले देख लेते हैं यार, अ, यहाँ पे हमें आज, अ, ये स्टॉक फिफ्टी, अ, सॉरी, ट्वेंटी सिंपल मूविंग एवरेज से, 20 डे सिंपल मूविंग एवरेज से ऊपर निकलता हुआ दिखाई दिया, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। एंड काफ़ी टाइम से स्टॉक जो है वो इसी रेंज में ट्रेड करता था, इस रेजिस्टेंस को ये ब्रेक नहीं कर पा रहा था, आज भी नहीं कर पाया है, बट ठीक है, उसके ऊपर तो नीचे वाले रेजिस्टेंस के ऊपर ये सस्टेन किया है। ये जो रेजिस्टेंस है 145.49 की, इसके ऊपर ये सस्टेन किया है एंड ये जो इसकी रेजिस्टेंस है 153 की, इसको ये आज भी ब्रेक नहीं कर पाया। कोशिश करी इसने ब्रेक करने की बट नहीं कर पाया।
थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग एंड ऑल आपको पता ही है, वो सारी चीज़ें चलती रहती हैं। एंड शॉर्टर्स ने काफ़ी शॉर्ट किया है पहले भी यहाँ पे। एंड इस रेजिस्टेंस को आप देख सकते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा इसको जूम कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करने का पहले भी कितने ज़्यादा कोशिश की गई है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं पहले सपोर्ट भी ये बना था, यहाँ पे ब्रेक करने की कोशिश की गई है। तो अभी भी थोड़ा सा हिकअप तो इसको ऑफकोर्स आना ही आना था। अभी के लिए एक बार बीएसई पे चलते हैं हम। बीएसई पे देखिए सबसे पहले तो इसका प्राइस बैंड जो है वो ट्वेंटी परसेंट का है। एंड न्यूज़ आई है आज एक, और न्यूज़ कितने बजे आई थी? ये आई थी दो बज के छब्बीस मिनट के आसपास। एंड इसको जो स्टॉक को स्पाइक अप मिला है एकदम से, वो हम यहाँ पे लेके चलते हैं। वन मिनट का बहुत ज़्यादा डाउन वो हो जाएगा। तो बिल्कुल उसी टाइम पे यहाँ पे ठीक दस परसेंट का इसको मूव मिला है। तो ये कैंडल जो है दो बज के पच्चीस मिनट की है, बिल्कुल उसी पॉइंट पे इसको एकदम से स्पाइक अप मिला था, वॉल्यूम को भी मिला था। एंड उसके बाद यहाँ पे थोड़े से उसके ज़्यादा उससे ज़्यादा वॉल्यूम आया था, थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है। तो काफ़ी अच्छा एकदम से वॉल्यूम भी आया था एंड इसमें मूव भी देखने को मिला जैसे ही ये न्यूज़ मार्केट में लीक हुई थी। मार्केट में लीक क्या हुई थी, मतलब मार्केट में ली, बिल्कुल लीगली तरीके से आई है। तो जैसे ही न्यूज़ बीएसई एक्सचेंजेस पे आगे बीएसई एनएसई पे, वैसे ही इसमें स्पाइक अप देखने को मिला था। ठीक है, तो अभी के लिए कर लेते हैं इसको हम डेज पे एंड चलते हैं बीएसई पे। तो अभी के लिए ये न्यूज़ काफ़ी अच्छी है और ये न्यूज़ बेसिकली क्या है तो उसको एक बार देख लेते हैं मैंने यहाँ पे। तो ओके, तो इनका जो अग्रीमेंट है वो हम थोड़ा सा रीड करेंगे। तो यहाँ पे इन्होंने बेसिकली जो किया है, जो क्लेम थे, तो यहाँ पे as part of the settlement the companies have mutually agreed to withdraw all respective claims against each other. तो ये इन्होंने सारा मसला ही यहाँ पे ख़त्म कर दिया। बहुत सारी अंदर चीज़ें हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, बट जो मेन चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे इन्होंने सारा मसला ही ख़त्म कर दिया। एक दूसरे के लिए जो भी थे वो सारे कर दिए। In the ongoing arbitration at the Singapore International Arbitration Centre. तो जो भी थी इनकी लीगली जो भी सारी चीज़ें थी वो सारा कुछ इन्होंने यहीं पे ख़त्म कर दिया है। एंड एंड अब जब ये सारा तामझाम ख़त्म हो चुका है, बहुत सारी बहुत डिटेल में न्यूज़ है, क्योंकि अगर डिटेल में जाने लगूंगी तो बहुत सारा टाइम लग जाएगा, तो थोड़ी सी शॉर्ट रखते हैं वीडियो। बहुत सारी ऐसी न्यूज़ है बट मेन यही है एंड ये ज़रूर प्राइस के अप या डाउन मूव में फ़र्क डालेगी। तो मुझे लगता है कि इतने पुराना जो ये सारा चलता आ रहा था उसको अब ब्रेक मिल चुका है, तो यहाँ से शेयर प्राइस को थोड़ा सा नॉर्मलाइज होने में मदद ज़रूर मिलेगी। तो मैं ये नहीं बोल रही कि यहाँ से टू एक्स थ्री एक्स होने वाला है, बट ये ज़रूर बोल रही हूँ कि यहाँ पे लॉन्ग टर्म की यहाँ पे अपॉर्चुनिटी ज़रूर हमारे लिए ओपन होती है बाइंग की। उसके साथ साथ यहाँ पे जिन्होंने नीचे बाई किया होगा उनके लिए प्रॉफिट बुकिंग का यहाँ पे वो भी देखने को मिल सकता है थोड़ा सा सिनेरियो। न्यूज़ यहाँ पे तीन आई थी एंड तीनों में से सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ वही थी कि इनकी चीज़ ये सारी खत्म हो चुका है तामझाम। यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज जो गया है 42.83% गया है एंड काफ़ी अच्छा डिलीवरी परसेंटेज यहाँ पे जाता हुआ दिखाई दिया है। तो जिस तरीके का मूव और जिस तरीके, क्योंकि एंड मोमेंट पे ही हमें न्यूज़ आई है, दो बज के पच्चीस में, मतलब ढाई बजे, तो लास्ट के एक घंटे में ही मार्केट में सारा मूवमेंट देखने को मिला है। तो अभी के लिए वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम जो हमारा यूजुअली रहता था सिक्स मिलियन के आसपास, आज 101, 102 मिलियन के आसपास आया है। तो मतलब आप देख लीजिए कि दस, दस करोड़ के आसपास का वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होता है, दस ग्यारह करोड़ के आसपास का एकदम से स्पाइक अप करना। तो यहाँ पे ये ज़रूर चीज़ है कि 10 करोड़ के वॉल्यूम के ऊपर, और ये एनएसई की बात करिए, बीएसई पे भी वॉल्यूम आया होगा, तो यहाँ पे 10 करोड़ के वॉल्यूम के ऊपर अगर आपका डिलीवरी परसेंटेज चला जाता है 43% के आसपास, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो इसका मतलब है कल मूव देखने को ज़रूर मिल सकता है। अब इस रेजिस्टेंस को ये ब्रेक करता है कि नहीं करता है वो एक अलग बात है। अभी के लिए जो ये रेजिस्टेंस है 165, इसको ब्रेक करना मुझे थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, क्योंकि एक तो ये, अ, इस पे भी आएगा, रेजिस्टेंस भी बहुत स्ट्रांग है एंड काफ़ी पुरानी भी है, तो इसको ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। पुराना भी एक बार हम देख लेते हैं, तो यहाँ पे देखिए इसको ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। एक बार वीकली चार्ट पे चलते हैं ना, उसको भी रीड कर लेते हैं। तो वीकली चार्ट पे देखिए, क्योंकि स्टॉक काफ़ी टाइम से वैसे ही चल रहा था ऊपर नीचे, तो अभी के लिए जिस जहां पे ये स्टॉक ट्रेड करे तो यहाँ पे देखिए ये रेजिस्टेंस जो है 2010 की है, तो ये रेजिस्टेंस को ब्रेक करना ऑफ कोर्स बड़ा मुश्किल हुआ था। यहाँ पे कितने टाइम चला था ये, मार्च से लेके दिसंबर तक, तो it's like, uh, seven, seven eight months, तो seven eight nine basically yes, uh, तो मार्च के एंड में हुआ था, तो टेन मंथ्स टेंटेटिव लगा के चलते हैं कि टेन मंथ्स तक ये यहीं पे क्रॉल करता रहा था। उसके बाद थोड़ा सा नीचे गया, फिर से इसको ब्रेक करने की कोशिश करी, फिर से करी, बट नहीं कर पाया। तो यहाँ पे आप देख लीजिए कि 2010 जनवरी से लेके 2012 जून तक, दो साल और छः महीने, तो ढाई महीने के आ-, ढाई साल के आसपास यहीं पे क्रॉल करता रहे, तो इसको ब्रेक करना मुश्किल तो रहेगा। उसके बाद ये ऊपर गया, काफ़ी अच्छे मूव दिए, फिर ये डाउन आया, उसके बाद फिर से इसी रेजिस्टेंस पे ये स्टक किया था, उसके बाद निकला भी, अच्छे मूव दिए, फिर से अब उसी रेजिस्टेंस पे, तो इसको ब्रेक करना थोड़ा सा मुश्किल तो इसको रहेगा। आरएसआई की अगर हम बात करें तो इस टाइम पे आरएसआई जो है 46.89 पे है, काफ़ी, अ, रूम है इसके पास मूव करने के लिए अगर ये यहाँ से मूव देना चाहे तो। तो नो डाउट यहाँ से मूव मिलने की संभावना तो हमारी पूरी पूरी बन रही है। अब डेली आरएसआई हम एक बार चेक कर लेते हैं, तो डेली आरएसआई जो है हमारी 62.94 पे है एंड आरएसआई यहाँ से एकदम से निकली है एंड आरएसआई जैसे ही 62 के पॉइंट पे, जस्ट अ सेकेंड, तो आरएसआई जैसे ही इस पॉइंट पे आती है इसको हर्डल जरूर आता है। पहले पुराना पैटर्न भी हम चेक कर लेते हैं, तो इसी पॉइंट पे हमें रिवर्सल देखने को मिला है काफ़ी बार आरएसआई में। तो 2022 से लेके अभी तक आप देख सकते हैं पैटर्न रहा है कि यहाँ पे हर्डल जरूर मिला है, आरएसआई फिर से गई है, टेस्ट किया है 60 को, या तो 60 के आसपास क्रॉल किया है या तो फिर से 40s के आसपास आई है। तो 40s के आसपास आना मेरे को थोड़ा मुश्किल लग रहा है क्योंकि अभी अभी गुड न्यूज़ आई है, तो 40s के आसपास आना थोड़ा मुश्किल लग रहा है। इनफैक्ट मुझे ये भी नहीं लग रहा कि अभी टेस्ट करेगी, मुझे ये लग रहा है कि यहाँ से निकल सकती है ये। निकलने के बाद या तो इसको ये वाला, ये वाली रेजिस्टेंस जो है ये तो काफ़ी स्ट्रांग है 152.73 की, काफ़ी स्ट्रांग है, हो सकता है क्रॉल करे अगर प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले, बट जिस तरीके का डिलीवरी परसेंटेज आया है मुझे लगता है यहाँ से निकल सकता है।
एंड हो सकता है सस्टेन ना करे, बट मुझे ये ज़रूर लग रहा है कि कल ये इसके आसपास 160 के आसपास ट्रेड करता हुआ ज़रूर हमें दिख सकता है। हो सकता है सस्टेन ना करे। अब वॉल्यूम की बात करें तो देखिए वॉल्यूम पहले भी इसमें काफ़ी अच्छा अच्छा आया है, ग्यारह ग्यारह, अ, यहाँ पे देख लेते हैं fifteen, one fifty seven million का यहाँ पे वॉल्यूम आया था। आज जो वॉल्यूम आया है 101.98 मिलियन का आया, तो उसके बाद ना नेक्स्ट डे वॉल्यूम गायब हो जाता है। इनफैक्ट इस बार सिनेरियो थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि गुड न्यूज़ आई है, तो ये सारा तामझाम खत्म हो गया है, दो साल से ऊपर का हो गया था इसका, तो ये सारा तामझाम खत्म हुआ है, तो मुझे लगता है कि ये हो सकता है वॉल्यूम सस्टेन करे। तो अब फ्रेश एंट्री का वैसे तो ट्रेडिंग व्यू को यहाँ पे बाई का है, बट मुझे लगता है बाई का मुझे भी लगता है ऑफकोर्स, बट साथ के साथ मुझे लगता है कि वॉल्यूम के ऊपर खास ध्यान रखना पड़ेगा कल। एंड प्रॉफिट बुकिंग डेफिनेटली देखने को मिल सकती है। शॉर्टर्स यहाँ पे शॉर्ट भी करेंगे क्योंकि काफ़ी यहाँ पे आप देख सकते हैं इस जगह पे काफ़ी शॉर्टर्स पहले बैठे हुए, पहले भी हमने देखा ढाई साल वहीं पे क्रॉल करता रहा, फिर बार बार जैसे ही आता है वापस आता है इसी रेंज में और इसी रेंज में स्टक करता है। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रख के चलें। एक बार रेंज की बात हुई तो मैं रेंज देख लेती हूँ, वैसे तो मुझे लगता नहीं कोई रेंज बन रही होगी, बट ओके, तो यहाँ पे रेंज डेफिनेटली बनती हुई हमें नजर आ रही है। यहाँ पे रेंज बनी थी, उसके बाद इसने मूव दिए थे, बहुत ज़्यादा मूव नहीं दिए थे क्योंकि आपको पता है कि वो आर्बिट्रेशन एंड एवरीथिंग में फंसा हुआ था, तो बहुत ज़्यादा मूव नहीं दिए थे। उसके बाद फिर से ये रेंज में आया एंड रेंज अब ज़रूर लग रहा है कि ऊपर को ये निकलेगी। तो एक बार रेंज का ना थोड़ा सा देख लेते हैं हम कि कितने परसेंट के मूव देता है। तो यहाँ पे जब रेंज से ही निकला था तो यहाँ पे निकलने की बात करिए तो अभी यहाँ से नहीं लेके चलेंगे, निकलने की बात करिए कितने परसेंट के मूव देता है, 33% के आसपास के दिए थे। उसके बाद फिर से अगेन इसने एक रेंज बनाई थी, तो अभी हम सिर्फ ये देखेंगे कि ग्रीन रेंज से निकलने के बाद ही कितने के मूव देता है। और ज़रूरी नहीं एकदम से मूव दे, थोड़ा सा क्रॉल भी करता है। तो बहुत ज़्यादा अच्छे खासे मूव हमें यहाँ पे मिलते हुए दिखाई दिए नहीं है वैसे, क्योंकि यहाँ पे वो भी चीज़ है क्योंकि आर्बिट्रेशन में था। तो एक बार पीछे चल के देखते हैं कि जब इसका सिनेरियो ठीक था, जस्ट अ सेकेंड, इसको वीक पे ही करते हैं, वो थोड़ा ईजी रहेगा, बट वीक पे हमें फिर मिलेगा नहीं रेंज वाला। जस्ट अ सेकेंड, तो यहाँ पे नहीं मिलेगा हमें रेंज वाला, हमें यहाँ पे डेज पे ही जाना पड़ेगा। तो let's see, एक बार देख लेते हैं अगर हमें मिलता है। ओके, तो यहाँ पे हमें यस, यहाँ पे रेंज बनती हुई दिखाई दी है, बट ये ओके, तो यहाँ पे ये रेंज बनती हुई दिखाई दी है 2014 में। तो यहाँ पे इसने दिए पहले 11% के मूव, फिर ये नीचे आया, फिर इसने तो यहाँ से निकलता है तो इसने दिए हैं 45% के आसपास के मूव, एंड फिर उसके बाद इसने थोड़ा सा क्रॉल करके नीचे आया है। तो अगर किसी ने लॉन्ग टर्म के लिए ये रखा होगा रेंज से निकलने के बाद, तो रेंज से निकलने के बाद इसने यहाँ पे, अ, 100% के आसपास के मूव दिए हैं, और बिल्कुल देखा जाए तो इसने यहाँ पे दिए थे, अ, 124% के आसपास के मूव, और कितने टाइम पीरियड में दिए थे वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। ये कुछ ज़्यादा टाइम पीरियड का, अ, टाइम लग रहा है हमें। तो यहाँ पे दिए थे इसने, आई एम सो सॉरी, तो यहाँ पे let's see, यहाँ से ये स्टार्ट हुआ था रेंज से निकलना और यहाँ तक ये कहीं गया था, यहाँ तक गया था। तो यहाँ पे इसने दिए हैं 884 ट्रेडिंग डेज में, ये बहुत ज़्यादा होते हैं। तो मतलब किसी ने अगर लाइक दो साल तीन साल के लिए रखा होगा, तीन साल के आसपास का लेके चलते हैं, तीन साल के आसपास रखा होगा तब कहीं जाके ये हमें मूव मिले हैं। तो choice is of course yours, सौ साल, सौ परसेंट के लिए तीन साल रखना पड़ रहा है। नो डाउट मार्केट में और भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ पड़ी हैं, बट मुझे यहाँ पे लगता नहीं है कि तीन साल के रखने की यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ये थोड़ा सा यहाँ पे गुड न्यूज़ आई है एंड फ्यूचर is bright, तो हो सकता है कि निकल जाए। तो choice is of course yours, but yes हमें यहाँ पे रेंज बनती हुई दिखाई दी है। अभी तो रेंज का जो शेड है वो न्यूट्रल है क्योंकि ये ब्लू है यहाँ पे, तो जब तक ग्रीन नहीं होता मुझे लगता है वेट भी कर लेना चाहिए, बट इंडिकेशन थोड़े से यहाँ पे अच्छे मूव के हैं। So call is of course yours. मैं यहाँ पे अभी कोई टारगेट नहीं लेके चलूँगी क्योंकि ये काफ़ी पुरानी रेजिस्टेंस है, तो जैसे ही मुझे लगता है 160 के ऊपर ये सस्टेन कर जाएगा तो उसके बाद हम यहाँ पे टारगेट लेके चल सकते हैं। 160 के बाद यहाँ पे 165 पे जो इसको रेजिस्टेंस आएगी बहुत स्ट्रांग है एंड 183 पे जो आएगी वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, तो हो सकता है टेस्ट करें। तो सिनेरियोज, पॉसिबल सिनेरियोज मैंने आपको बता दिए। कॉल आपकी है, क्या करना है क्या नहीं करना है, ये सिर्फ और सिर्फ मेरी एनालिसिस है। टारगेट अभी लेके नहीं चलेंगे, एक बार थोड़ा सा ये सस्टेन कर जाए उसके बाद देखते हैं, क्योंकि गुड न्यूज़ आज ही आई है तो किस तरीके से मार्केट इसको लेती है, किस तरीके के हमें आउटपुट्स मिलते हैं, किस तरीके का हमें रिस्पॉन्स मिलता है, तो वो हमें देखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है पहले। बाकी हम एक बार इसको एनालाइज करेंगे थोड़े दिन के लिए परमानेंटली, तो देखते हैं कि कैसे कैसे होता है, डेली बेसिस पे एनालाइज करते हैं, let's see क्या बनता है। तो अभी के लिए यही एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए समझिए पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।